अठारहवीं लोकसभा में इस बार जो चेहरे चुनकर आए हैं उनमें बड़ी संख्या नेता पुत्र और पुत्रियों की है। आप इसे राजनीति का परिवारवाद कहें या परिवार की राजनीति, मगर ये आज की राजनीति की सच्चाई तो है। संसद में आई अधिकतर पार्टियों में नई उम्र के वो सांसद भी हैं जिनके परिवार का कोई ना कोई शख्स राजनीति से जुड़ा रहा हो। चुनाव प्रचार के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने गांधी परिवार की इस परंपरा को परिवारवाद कहकर मुद्दा बनाया था, मगर मोदी की अपील के बावजूद जनता ने दूसरी पीढ़ी के नेताओं को जमकर चुना। राजनीतिक परिवार की नई पीढ़ी के नेताओं पर देखिए ये खास रिपोर्ट।
पीढ़ी दर पीढ़ी एक परिवार का राज, दरकिनार कार्यकर्ता, ये सियासत का परिवारवाद। इसे लोकतंत्र की खूबसूरती कहें या फिर रणनीति कि आज संसद में जो चेहरे चमक रहे हैं उनके पीछे छिपा है सदियों का लंबा राजनीतिक सफर और कई पीढ़ियों का संघर्ष। बात राजनीति में उतरे युवा चेहरों की हो रही है। बिहार हो या उत्तर प्रदेश या फिर महाराष्ट्र, राजनीति में 3 दशकों से जो मुद्दा चला आ रहा है वो है परिवारवाद।
I, Rahul Gandhi.
मैं ज्योतिरादित्य माधवराव सिंधिया।
मैं चिराग पासवान।
मैं अखिलेश यादव।
मैं डिम्पल यादव। मैं मीसा भारती।
वंशवाद की जब भी चर्चा होती है तो नेहरू और गांधी खानदान से शुरुआत होती है। नेहरू के समय से गांधी और नेहरू परिवार का जो सिलसिला शुरू हुआ वो आज भी जारी है। इंदिरा के बाद संजय गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने कांग्रेस की पतवार संभाली। राहुल गांधी परिवार के तीसरे सदस्य हैं जो विपक्ष का नेता चुने गए हैं।
परिवारवाद एक ऐसी बीमारी है जो देश के युवाओं को आगे बढ़ने से रोकती है।
कुछ साल पहले एक समय ऐसा था जब उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह यादव परिवार से कम से कम 2 दर्जन लोगों ने पार्टी की जिम्मेदारी संभाली, जिसमें मुलायम सिंह यादव, प्रोफेसर राम गोपाल यादव, शिवपाल यादव, उनके बेटे, भतीजी, बेटे की बहू और तमाम लोग शामिल थे। 18वीं लोकसभा में मुलायम सिंह यादव के खानदान के 5 सदस्य संसद में हैं: अखिलेश, डिम्पल, आदित्य, धर्मेंद्र और अक्षय यादव। कहा जा सकता है कि मुलायम सिंह यादव ने जो छोटा सा पौधा लगाया था वो अब वटवृक्ष का आकार ले चुका है। संयोग ही कहें कि बिहार की राजनीति में भी चमकता चेहरा लालू प्रसाद यादव का परिवार है। पहले लालू, फिर पत्नी राबड़ी देवी। आज लालू प्रसाद के 2 बेटे विधायक हैं। बेटी मीसा भारती पहले से राज्यसभा सांसद हैं। चर्चा सिर्फ मुलायम और लालू यादव की ही क्यों हो, पूर्व केंद्रीय मंत्री दिवंगत रामविलास पासवान के परिवार को भी राजनीति खूब रास आ रही है। पहले रामविलास पासवान और उनके भाई पशुपति पारस ने खून पसीना बहाकर एक पार्टी खड़ी की। आज चिराग पासवान ही पार्टी संभाल रहे हैं। एलजेपीआर के वही सर्वे सर्वा हैं। चिराग को मोदी कैबिनेट में खाद्य और उद्योग मंत्रालय की जिम्मेदारी मिली है।
बिहार में नीतीश कुमार एकमात्र ऐसे नेता हैं जिन्होंने अपने परिवार और कुनबे की फौज नहीं जोड़ी।
आजकल तो बहुत लोग अपने परिवार को बढ़ाते रहता है, लेकिन आप समझ लीजिए कि जननायक कर्पूरी ठाकुर जी कभी भी अपने परिवार को नहीं बढ़ाए। और एक ही बात जान लीजिए कि जननायक कर्पूरी ठाकुर जी से ही सीख करके हमने भी अपने किसी परिवार को आज तक नहीं बढ़ाया है, यह पक्का जान लीजिए।
महाराष्ट्र में ठाकरे परिवार का भी जलवा हुआ करता था, लेकिन अभी स्थिति ये है कि ठाकरे वंश कई हिस्सों में खंडित हो चुका है। उद्धव और राज ठाकरे के रास्ते काफी पहले ही जुदा हो चुके हैं। महाराष्ट्र में एक और कद्दावर नेता है शरद पवार। लंबे समय तक केंद्रीय मंत्री रहे शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले अब पवार परिवार की नुमाइंदगी संसद में कर रही हैं। हालांकि वो अपने भाई अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा को हराकर यहां तक पहुंची हैं। पंजाब और हरियाणा जैसे राज्यों में भी सत्ता कई सालों तक बादल, चौटाला और हुड्डा परिवार के हाथों में ही सीमित रही।
परिवर्तन कुछ भी नहीं है। एक किसी राजनेता का मैं नाम भूल रहा हूँ, उन्होंने कहा था कि नेता का बेटा नेता बनेगा, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता है, इंजीनियर अपने बेटे को इंजीनियर बनाना चाहता है, IAS IAS बनाना चाहता है। तो नेता अगर अपने बेटे को नेता बना रहा है तो इसमें क्या गलत है? नेता का बेटा है, निश्चित रूप से वो नेता ही बनेगा, क्योंकि उसको पारिवारिक पृष्ठभूमि में उसे एक कार्यकर्ता की तरह मेहनत नहीं करनी होती है। वो तो जब पैदा होता है और 18 साल के ऊपर का चला जाता है तो वो स्वतः नेता बन जाता है।
ये कहना गलत नहीं होगा कि राजनीति में परिवारवाद खत्म होने की बात सिर्फ एक जुमला है, क्योंकि तमाम राजनीतिक दलों में परिवारवाद हावी है। बीजेपी भले ही परिवारवाद को लेकर टिप्पणी करती हो, लेकिन वहां भी नेताओं के तमाम रिश्तेदार चुनाव लड़ते हैं और जीतकर संसद भी पहुंचते हैं। ऐसे में कहा जा सकता है कि राजनीतिक दलों के लिए फैमिली फर्स्ट ही आज सबसे जरूरी हो गया है और इस बार संसद में इसकी छवि भी दिख रही है। Bureau report, Vistaar news.
हमारे प्रोड्यूसर ने इस स्टोरी में बहुत सारे नामों का जिक्र किया, मगर फिर भी बहुत सारे नाम छूट गए हैं। यदि हम मोदी मंत्रिमंडल के मंत्रियों की ही बात करें तो पीयूष गोयल, ज्योतिरादित्य सिंधिया, HD Kumaraswamy, Jayant Chaudhary, Anupriya Patel, रक्षा खड़से और रवनीत सिंह भी राजनीतिक परिवारों से ही जुड़े हैं। इसलिए परिवारवाद अब मुद्दा नहीं है। दरअसल ये देश के लोकतंत्र में राजतंत्र की छवि देता है, जो जनता को खूब पसंद आता है।